पटना और आसपास इलाकों में बादल छाए रहेंगे। उत्तरी भागों के एक या दो स्थानों पर हल्की वर्षा की संभावना है। पटना में आज अधिकतम 27 डिग्री ज़ीरो और न्यूनतम 14 डिग्री ज़ीरो सेल्सियस तापमान रहने का अनुमान है। प्रदेश के रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद एवं गया ज़िले के एक या दो स्थानों पर मेघ गर्जन, वज्रपात को लेकर चेतावनी जारी की गई है। राजधानी समेत प्रदेश के अधिसंख्य भागों में बादलों की आवाजाही बने होने के कारण न्यूनतम तापमान में वृद्धि हुई है। सोमवार को प्रदेश का मौसम आमतौर पर शुष्क बना रहेगा। पटना समेत अधिसंख्य स्थानों पर बादल छाए रहेंगे। मंगलवार को पटना में बादल छाए रहने के साथ दक्षिण, पश्चिम, दक्षिण मध्य भागों में एक या दो स्थानों पर हल्की वर्षा की संभावना है। प्रदेश के रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद एवं गया जिलों के एक दो स्थानों पर मेघ गर्जन, वज्रपात को लेकर चेतावनी जारी की गई है। इस दौरान किसान भाई पशुओं को सुरक्षित स्थानों पर रखें। बीते 24 घंटे के दौरान प्रदेश के कुछ स्थानों पर हल्की वर्षा दर्ज की गई। जमुई ज़िले के चकिया में 14.2 मिलीमीटर वर्षा दर्ज की गई। वहीं 7.5 डिग्री सेल्सियस के साथ मोतिहारी में सर्वाधिक न्यूनतम तापमान दर्ज किया गया, जबकि पटना के न्यूनतम तापमान में रविवार को सामान्य से दो डिग्री बढ़ने के साथ 15.5 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। एक बार फिर से आपको बता दें कि पटना और आसपास इलाकों में बादल छाए रहेंगे। उत्तरी भागों के एक या दो स्थानों पर हल्की वर्षा की संभावना है। पटना में आज अधिकतम 27 डिग्री ज़ीरो और न्यूनतम 14 डिग्री ज़ीरो सेल्सियस तापमान रहने का अनुमान है। प्रदेश के रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद एवं गया ज़िले के एक या दो स्थानों पर मेघ गर्जन, वज्रपात को लेकर चेतावनी जारी की गई है। राजधानी समेत प्रदेश के अधिसंख्य भागों में बादलों की आवाजाही बने होने के कारण न्यूनतम तापमान में वृद्धि हुई है। सोमवार को प्रदेश का मौसम आमतौर पर शुष्क बना रहेगा। पटना समेत अधिसंख्य स्थानों पर बादल छाए रहेंगे। मंगलवार को पटना में बादल छाए रहने के साथ दक्षिण, पश्चिम, दक्षिण मध्य भागों के एक या दो स्थानों पर हल्की वर्षा की संभावना है। प्रदेश के रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद एवं गया ज़िले के एक या दो स्थानों पर मेघ गर्जन, वज्रपात को लेकर चेतावनी जारी की गई है। इस दौरान किसान भाई पशुओं को सुरक्षित स्थानों पर रखे। बीते 24 घंटे के दौरान प्रदेश के कुछ स्थानों पर हल्की वर्षा दर्ज की गई। जमुई ज़िले के चकिया में 14.2 मिलीमीटर वर्षा दर्ज की गई। वहीं 7.5 डिग्री सेल्सियस के साथ मोतिहारी में सर्वाधिक न्यूनतम तापमान दर्ज किया गया।